गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स वेलकम टू आवर यूटूब चैनल अंकित स्टेडी आईक्यू आज है 15 फरवरी 2020 आज के दिन के जितने भी इंपोर्टेंट कुश्चन होंगे इस वीडियो में डिसकस करूँगा और सारे कुश्चन से रिलेटेड इंपोर्टेंट फैक्ट भी बताऊंगा और वीडियो के अंत में आप लोगों से कुश्चन भी पूछूँगा जिसका एंस्वर आप लोगों को कमेंट बाक्स में बताना होगा और इस वीडियो का पीडिये फाइल आप लोग डिसक्रिप्शन बाक्स में दिये गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं भारती चार्टर एकाउंटेंट संस्थान के बारे में तो भारती चार्टर एकाउंटेंट संस्थान की अस्थापना एक जुलाई 1949 इस भी में हुआ था और भारती चार्टर एकाउंटेंट संस्थान का मुख्याले कहां पे है तो इसका मुख्याले नई दिल्ली सहर में है जो कि भारत देश की राजधानी है आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों से निवेदन है दोस्तों अगर अभी तक आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पासी में लगे वेला आइकन ब पुरसकारों में प्रत्थम पुरसकार किस बैंक को मिला है तो अभी हाले में भारती बैंक संगद्वारा बैंकिंग प्रद्योग की 2019 के पुरसकारों में प्रत्थम पुरसकार साउथ इंडियन बैंक को मिला है यानि कि इस कुष्चन का ओप्सन नंबर सी सही है अब यहाँ पर बात हुआ है South Indian Bank का तो South Indian Bank के बारे में जान लेते हैं South Indian Bank को टेकनोलाजी के इस्तेमाल की स्रेडी में सबसे अधिक ग्राहक आकरसित करने में बिजेता बना है South Indian Bank का मुख्याले केरल के थ्रिसूर सहर में है और बरतमान समय में South Indian Bank के CEO का नाम V.G. मैथ्यू है भारती बैंक संग यहाँ पर एक नया टर्माया है तो इसके बारे में भी जान लेते हैं भारती बैंक संग के चेर्मैन रजनीश कुमार है और भारती बैंक संग के CEO सुनील महता है और भारती बैंक संग का मुख्याले मुंबई सहर में है जो कि महाराष्ट राजी की राजधानी है और भारती बैंक संग की अस्थापना सन 1946 इसभी में हुआ था आईए चलते हैं आज के अगले कुश्चन की तरफ आज का अगला कुश्चन है हाली में प्रवासी भारती केंद्र दिल्ली का नाम बदल कर किस के नाम पर रखा गया है तो अभी हाली में प्रवासी भारती केंद्र दिल्ली का नाम बदल कर सुसमा स्वराजी के नाम पर रखा गया है यानि कि इस कुश्चन का option number A साई है अब बात कर लेते हैं सुस्मा सुराज के बारे में सुस्मा सुराज भारत की पहली पूर कालिक बिदेश मंत्री थी जिनका अब निधन हो गया है या बिजेपी पार्टी के नेता थी अब यहां से एक कुश्चन और बन सकता है कि प्रवासी भारती दिवस कम मना जाता है तो प्रवासी भारती दिवस हर साल 9 जन्वरी को मनाया जाता है अब यहां से आप लोगों को एक कुश्चन और याद रखना है कुश्चन क्या है राष्टी वित्ती प्रवंधन संस्थान का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है तो राष्टी वित्ती प्रवंधन संस्थान का नाम बदल कर अरूर जेटली राष्टी वित्ती प्रवंधन संस्थान कर दिया गया है आईए चलते हैं आज का अगले कुष्चन की तरफ आज का अगला कुष्चन है अब यहां से कुष्चन और बन सकता कि राष्टी उतपाथक्ता दिवस किसे द्वारा मनाया गया है तो राष्टी उत्पादक्ता दिवस भारती उत्पादक्ता परिसद यानि की नेशनल प्रोडक्टिविटी कांसिल के द्वारा मनाया जाता है राष्टी उत्पादक्ता परिसद के महानिदेशक अरुड कुमार जहा है आईए चलते हैं आज के अगले कुष्चन की तरफ आज का अगला कुष्चन है हाली में किस कम्पनी ने पहले सिप्टी नामक सार्बजनिक जागुरुक्ता पहल की घोसना की है तो अब ही हाली में Google इंडिया ने पहले 70 नामक सार्वजनिक जागरुकता पहल की घोसना की है यानि कि इस question का option number A सही है इस पहल के द्वारा लोगों को internet का उपयोग करते समय सुरच्छा उपायों के बारे में बताया जाएगा गूगल इंडिया ने security check-up और password check-up नामक सक्तिसाली टूल भी लांच किया है अब यहाँ पर बात हुआ है गूगल इंडिया का तो गूगल के बारे में जान लेते हैं गूगल के CEO बरतमान समय में सुन्दर पीचाई है और गूगल की parent company है अलफाविट कार्पोरेशन जिसके CEO सुन्दर पीचाई ही है और गूगल का मुख्याल है United States के कैलिफोर्निया प्रांत के mountain view सहर में है और गूगल के संस्थापक कौन है तो गूगल के संस्थापक Larry Page है और सर्जी ब्रिन आईए चलते हैं आज के अगले कुष्चन की तरफ आज के अगले कुष्चन है हाली में जलवाई परिवर्तन पर अंतर राष्ट्री सम्मेलन क्लिम फिस कौन 2020 का आयोजन किस राज़ में हुआ है तो अभी हाले में जलवाई परिवर्तन पर अंतर राष्ट्री सम्मेलन क्लिम फिसकोन 2020 का आयोजन केरल राजी में हुआ है, यानि की स्कुष्चन का ओप्सन नमबर सी सही है, अब यहाँ पर बात हुआ है केरल राजी का तो केरल राजी के बारे में जान लेते हैं, केरल के मुखने アधिष का नाम एस मड़ी कुमार है, और केरल राजी में लोग सभा सीटे 20 हैं, राजी सभा सीटे 9 हैं, और केरल राजी का महत पूड़्ेवार क्या है, तो केरल राजी का महत पूड़्ेवार ओडम है, इसके हलाओ केरल की कोच्ची सहर में भारत अंतराष्टी समुद्री उत्पास सम्मेलन का भी आयोजन हुआ है केरल की कोची सहर में समुद्री पारिस्थित की ये तंत्र पर बैस्विग वैठक का आयोजन हुआ है Global Investors Meet 2020 का भी आयोजन केरल की कोची सहर में ही हुआ है आये चलते हैं आज के अगले कुष्चन की तरफ आज का अगला कुष्चन है हाली में प्रकासित पुस्तक थिन माइंड मैप बुक किस के द्वारा लिखी गई है तो अभी हाली में प्रकासित पुस्तक थिन माइंड मैप धर्मेंद राय के द्वारा लिखा गया है यानि कि इस question का option number C सही है आईए चलते हैं आज के अगले question की तरफ आज का अगला question है हाली में विश्व रेडियो दिवस 2020 कम मनाया गया तो अभी हाली में विश्व रेडियो दिवस 2020 13 फरवरी को मनाया गया है यानि कि इस question का option number C सही है यह दिवस हर साल 13 फरवरी को संयुक्त राष्ट के द्वारा मनाया जाता है संयुक्त राष्ट विशु रेडियो दिवस को मेडिया में रेडियो के महत्व और लोगों में इसके बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाता है बिसु रेडियो दिवस 2020 का थीम क्या है तो इसका थीम है रेडियो एंड डाइवर्सिटी इसके अरामा राष्ट्री महिला दिवस भी 13 फरवरी को मनाया जाता है और अंतर राष्ट्री महिला दिवस कम मनाया जाता है तो अंतर राष्ट्री महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जा राष्टी महिला दिवस 13 फरवरी को मनाया जाता है और अंतर राष्टी महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है आईए चलते हैं आज के अगले कुष्चन की तरफ आज का अगला कुष्चन है हाली में अखिल भारती सतरंज संग का अध्याच जबह Всёक किसे चुना गया है तो अभी हाली में अखिल भारती सतरंज संग का अध्याच आजय पटेल को चुना गया है यानि की कि इस कुष्चन का option number 20 है आईए चलते हैं आज के अगले कुश्चन की तरफ आज का अगला कुश्चन है हाली में Air India के नए चेयर मैन वा CMD के रूप में किसे नियुक्त किया गया है तो अभी हाली में Air India के नए चेयर मैन वा CMD के रूप में राजिव बंसल को नियुक्त किया गया है यानि कि इस कुष्चेन का उप्सन नंबर ए सही है अब यहाँ पर बात हुआ है Air India Company के बारे में तो Air India Company के बारे में जान लेते हैं Air India Company जो कि भारत की सरकारी Air Lines Company है जिसका मुख्याले दिल्ली सहर में है जो कि भारत देश की राजधानी है और दिल्ली में अभी हाली में बिधान सबा चुनाव हुआ है बिधान सबा चुनाव में टोटल सत्ता सीटे थी दिल्ली में जिसमें आम आदमी पारिटी ने 62 सीट जीत लिया है और दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल हैं जिनका अभी हाली में 16 तारी को सफत ग्रहर समारो होगा आज का अगला कुश्चन है आप लोगों के लिए दोस्तो जिसका एंस्वर आप लोगों को कमेंट बाक्स में बताना होगा कुश्चन क्या है हाली में किस अंस्थान का नाम बदल कर अरूर जेटली के नाम पर रखा गया है तो इस कुश्चन का आप लोगों को एंस्वर बताना होगा कमेंट बाक्स में उभी फुल डिटेल के साथ तो यह रहा आज के करेंट अफेयर्स का कम्पलेट वीडियो अगर यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेयर करिए और अपने सभी इस्टडी रिलेटेड ग्रूप में सेयर करिए और यह चैनल सभी गवर्मेंट एक्जाम के लिए बहुत ही महत्पूर है तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करिए सेयर करिए और लाइक करिए और अपने सभी दोस्तों से यह अभी बताएक इस चैनल पर डेली करेंट अफेर्स के वीडियो सुबह पांच बजे अपलोड होते हैं थांक्स फार वाचिंग दिस वीडियो